फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि Canada में दो नए प्रोग्राम शुरू किए जा रहे हैं, जिसके बारे में प्रॉपर आपको जानकारी देने जा रही हूँ। अगर आप चाहते हैं कि ये जानकारी आप सारी लें, आपको ये इन दो प्रोग्राम के बारे में सारी जानकारी मिले, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि हमारे इस यूट्यूब के चैनल के ऊपर हम टाइम टू टाइम नई वीडियोस डालते हैं ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके Canada के बारे में और आप Canada के बारे में अपडेट हो सकें। और अगर आप चाहते हैं कि ये सारी वीडियोस आप तक टाइम टू टाइम पहुंचती रहें तो उसके लिए आप हमारे यूट्यूब के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो में मैं आपको दो प्रोग्राम के बारे में डिटेल में जानकारी देने जा रही हूँ। ये जो Canada का इमिग्रेशन डिपार्टमेंट है उसकी तरफ से दो नए प्रोग्राम शुरू किए जा रहे हैं। ये प्रोग्राम 2 जनवरी से स्टार्ट हो रहे हैं। इसकी पूरी डिटेल में जानकारी दूंगी कि कौन-कौन से लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Canada इमिग्रेशन, इमिग्रेशन की तरफ से 2 जनवरी से ये दो प्रोग्राम शुरू किए जा रहे हैं। इसके लिए काफ़ी कैंडिडेट से फाइल्स लेनी स्टार्ट भी कर दी गई है। ये दो नए programme Newfoundland and Labrador में शुरू किए जा रहे हैं, जिसके द्वारा, जिसके लिए हाई एजुकेटेड और हाई स्किल्ड प्रवासी Canada जा सकते हैं, जिनके पास हाई एजुकेशन है और हाई स्किल्ड वो प्रवासी हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जिनके पास टेक्नोलॉजी एंड ओशियन साइंस में एक्सपीरियंस है और Newfoundland and provincial nominee programme के द्वारा ये सारी जानकारी आपको गवर्नमेंट वेबसाइट में दी जाएगी जब ये स्ट्रीम ओपन होगा, तो वहाँ से आप ये सारी जानकारी ले सकते हैं। यह प्रोसेस लेबर मार्केट की शॉर्टेज को पूरा करने के लिए शुरू किया जा रहा है और प्रवासियों को बुलाने के लिए ओपन किया हुआ है। मीन्स के जो लेबर मार्केट की शॉर्टेज है उसको इसके द्वारा पूरा किया जाएगा। मीन्स के जो इंटरेस्टेड हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, जा सकते हैं। जिनके पास कम से कम एक साल का वर्क एक्सपीरियंस है high skilled high demand occupation में, वो अप्लाई कर सकते हैं। और उन कैंडिडेट के पास मास्टर्स या डॉक्टरेट डिग्री का होना ज़रूरी है। ये डिग्री तीन साल की होनी चाहिए। इसका प्रोसेस क्या है उसके बारे में मैं आपको जानकारी देने जा रही हूँ। Priority skills Newfoundland and Labrador की तरफ से expression of interest interest system चलाया जा रहा है। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं वो ईओआई एप्लीकेशन कंप्लीट करें और फिर आपको इनविटेशन मिलेगा प्रोविंस के ऑनलाइन पोर्टल से। उनको ये इनविटेशन मिलेगा जो स्किल्ड वर्कर जहाँ एक्सप्रेस एंट्री स्किल्ड वर्कर की कैटेगरी की रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं। Newfoundland एंड Labrador द्वारा वो ईओआई एप्लीकेशन चुनी जाएंगी।
जिनके पास एक साल का एक्सपीरियंस होगा उन उन कितों के, कितों से रिलेटेड जो इन डिमांड ऑक्यूपेशन लिस्ट में बताए गए हैं। जो इन डिमांड ऑक्यूपेशन लिस्ट में सारे कितने बताए गए हैं, उनसे रिलेटेड ही आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। उनको ही ईओआई एप्लीकेशन, उनकी ही ईओआई एप्लीकेशन चुनी जाएंगी। मास्टर या डॉक्टरेट डिग्री तीन साल की होना भी ज़रूरी है। यह degree technology, health care, aquaculture या फिर एग्रीकल्चर के फील्ड की होनी चाहिए। इस प्रोसेस के लिए किसी जॉब ऑफर लेटर की ज़रूरत नहीं है। इसी के लिए लैंग्वेज टेस्ट स्कोर कम से कम पाँच होना ज़रूरी है और लैंग्वेज टेस्ट रिजल्ट बारह महीने पुराना होना ज़रूरी है। कैंडिडेट की जो उम्र है वो कम से कम 21 साल होना ज़रूरी है और जो कैंडिडेट पक्का इरादा रखते हैं कि वो Newfoundland एंड Labrador में जाकर रहना चाहते हैं, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसकी ज़्यादा डिटेल में जानकारी आप Canada की जो ऑफिशियल वेबसाइट है www.canada.ca पे जाके आप जानकारी ले सकते हैं। सो, ये सारी जानकारी मैंने आपके दो जो नए प्रोग्राम शुरू होने जा रहे हैं उसके बारे में दी है। सो, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें ताकि सारे बच्चों तक ये जानकारी जरूर पहुंचे, जो बच्चे अप्लाई करना चाहते हैं वो अप्लाई कर सकें। और ज़्यादा अपडेशन लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आप हमसे बातचीत करना चाहते हैं तो हमारे पीछे दिए नंबर पर कंटेक्ट करके आप हमसे बातचीत कर सकते हैं और Canada के बारे में या किसी भी तरह की जानकारी ले सकते हैं। Thank you.